jaadu teri nazar, खुशबू तेरा बदन।
मेरे बाबुल, ओ मेरे बाबुल, तू अब जल्दी से बिठा दे मुझे गो। लिखा है ये इन हवाओं पे, लिखा है ये इन घटाओं पे, तू है।
अंग से अंग लगाना सजन हमें ऐसे रंग लगाना। तू मेरे सामने मैं तेरे सामने, तुझको देखूं के प्यार।
दोस्तों यही हमारे 1990 के दशक के वही प्यारे प्यारे गाने हैं जिनको हम सुनकर कहीं ना कहीं बड़े हुए हैं और अभी भी हमारे दिलों पर यही गाने राज करते हैं। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं 1993 में आई एक बहुत ही प्यारी audio cassette, जिस फिल्म का नाम था डर, जिस फिल्म में सन्नी देओल और शाहरुख खान जी मुख्य भूमिका में थे। और 1993 की जो टॉप 10 audio cassette थी ना, उसमें नंबर 2 के पायदान पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette थी। जैसा कि आप जानते हैं कि नंबर 1 पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette का नाम था दिल वाले, जिसका ऑलरेडी audio cassette review मैं दे चुका हूं। तो आज के वीडियो में हम सेकंड नंबर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली audio cassette है जिसका नाम है डर। तो फाइनली दोस्तों 1993 में darr film की audio cassette की 35 लाख प्रतियां बिक गई थी। अब उन 35 लाख audio cassette में से एक दो कैसेट हमारे पास भी है जो आज के वीडियो में आपको दिखाएंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक करना और इस फिल्म का आपको सबसे ज़्यादा कौन सा गाना पसंद है मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना। तो चलिए लौटाते हैं आपको 1993 के दशक में और करते हैं darr film का audio cassette review एवं इससे जुड़ी कुछ अनसुनी बातें। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि darr film की हमारे पास तीन audio cassette हैं। जी हाँ दोस्तों, तीनों सिंगल हैं, तीनों अलग-अलग हैं और इनमें एक मास्टर audio cassette भी है। जी हाँ दोस्तों, मास्टर, वो भी आज के वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि मास्टर audio cassette कैसी होती है। तो चलिए दोस्तों, आपको सबसे पहले हम दिखाते हैं मास्टर कैसेट। तो ये रही दोस्तों HMV की darr film की मास्टर कैसेट। इसमें सन्नी देओल और जूही चावला जी आपको दिख रहे होंगे और बीच में आपको शाहरुख खान साहब भी दिख रहे होंगे। और यहाँ पर लिखा है यश चोपड़ा डर, और म्यूजिक दोस्तों शिव लहरी का था, लिरिक आनंद बख्शी के थे और ये hmv audio cassette पर आई थी, ठीक है। और यदि हम इधर से देखें तो आपको HMV का लोगो दिख जाता है। यहाँ पर भी इंग्लिश में डर लिखा हुआ है और हिंदी में भी डर लिखा हुआ है। यदि हम इसकी पैकिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं 8/1993 की इसकी पैकिंग है। फाइनली ये है दोस्तों मास्टर audio cassette. इधर गाने लिखे हुए हैं, वो, वो कि आपको बाद में पढ़कर दिखाऊंगा। चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं मास्टर audio cassette. तो ये रही दोस्तों ओरिजिनल फर्स्ट लॉट की मास्टर audio cassette, ये साइड भी है, यहाँ पर डर लिखा हुआ है, एचएमवी का लोगो बना हुआ है। और ये दोस्तों थोड़े से पीले से कलर की कैसेट आती थी उस ज़माने में एचएमवी की, जैसा कि आप जानते हैं। और इधर से देखने पर ये साइड ए है, यहाँ पर भी डर लिखा हुआ है हिंदी और अंग्रेजी में, एचएमवी का लोगो बना हुआ है, स्टीरियो लिखा हुआ है। और यहाँ पर सारी जानकारी आपको कैसेट से संबंधित मिल जाएगी। और इसकी रील बहुत अच्छी है, अभी भी चलती है। चलिए अब इसका हम दिखा देते हैं आपको कवर। यदि हम इसका कवर देखें तो कवर बहुत ही पुराना है, जैसा कि आप देख सकते हैं, और फट भी गया है कवर, लेकिन मेरे पास रखा हुआ था इसलिए मैंने कहा चलिए आपको दिखाई देते हैं। चलिए हम गानों की बात करते हैं। तो सारी जानकारी मैंने आपको पढ़ के दिखा दी, ऐसे हिंदी में लिखा है, निर्माता यश चोपड़ा, संगीत से भरी और गीत आनंद बख्शी के हैं और सारी जानकारी लिखी हुई है। प्रोड्यूसर एवं डायरेक्टर इसके यश चोपड़ा जी थे, म्यूजिक से लहरी का सब कुछ लिखा हुआ है। चलिए अब हम इसके गानों की बात कर लेते हैं। गाने बहुत ही अच्छे थे दोस्तों, सुपर हिट गाने थे। फिल्म भी दोस्तों ब्लॉकबस्टर हिट थी, जैसा कि आप जानते हैं। तो साइड ए का पहला गाना है jaadu teri nazar. जी हाँ दोस्तों, jaadu teri nazar खुशबू तेरा बदन बहुत ही सुपर हिट गाना था। अभी भी आप इस गाने को सुनते होंगे उदित नारायण साहब की आवाज़ में। साइड ए का दूसरा गाना है दरवाज़ा बंद कर लो, लता मंगेशकर एवं अभिजीत की आवाज़ में। साइड ए का तीसरा गाना भी बहुत ही सुपर हिट था, तू मेरे सामने मैं तेरे सामने, लता मंगेशकर उदित नारायण साहब की आवाज़ में। साइड ए का चौथा गाना है इश्क दा रोग बुरा, लता मंगेशकर विनोद राठौर की आवाज़ में। चलिए दोस्तों अब हम साइड बी की बात कर लेते हैं। तो साइड बी में पहला गाना है सोलह बटन मेरी चोली में, जिसमें आवाज़ें हैं लता मंगेशकर, कविता कृष्णमूर्ति, पामेला चोपड़ा। और साइड बी का जो दूसरा गाना है वो है दोस्तों लिखा है ये लता मंगेशकर और ए हरिहरन की आवाज़ में। और साइड बी का तीसरा गाना है वो है दोस्तों एक म्यूजिक है, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। साइड बी का लास्ट गाना है अंग से अंग लगाना, ये होली का गाना है, अलका याग्निक, सुदेश भोसले, विनोद राठौर, देवकी पंडित और उनके साथियों की आवाज़ में। तो फाइनली मैंने आपको सारे गाने पढ़कर दिखा दिए। अब इन सभी गानों में आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको कौन सा गाना सबसे ज़्यादा पसंद है और ये audio cassette आपने कौन से सन में ख़रीदी थी जब आपके पास उस ज़माने में कैसेट प्लेयर हुआ करता था। ज़रूर बताना, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। फाइनली कैसेट आपने देख ली, कवर भी देख लिया और मास्टर कैसेट भी आपको मैंने दिखा दी। चलिए अब हम दूसरे नंबर की कैसेट दिखा देते हैं। तो दूसरे नंबर की भी हमारे पास ओरिजिनल एचएमवी की darr film की है। यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, वही सेम पोस्टर है, वही सब जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है। और इधर भी सेम कुछ सब वैसा का वैसा है, लेकिन यहाँ पर अंतर आपको दिखेगा। यहाँ पर इसकी एमआरपी पैंतीस रुपये है और यदि इसकी पैकिंग की बात करें तो आठ दो हज़ार की पैकिंग है। मतलब फाइनली ये मास्टर कैसेट नहीं है, सारे गाने वैसे के वैसे इसमें भी लिखे हुए हैं। और कैसेट भी दोस्तों आप देख सकते हैं डिफरेंट टाइप की है, यहाँ पर डर लिखा हुआ है और ये साइड भी है, ये थोड़ी कैसेट अलग है, बाद की कैसेट है जब एचएमवी इस प्रकार की कैसेट दिया करता था।
और ये साइड ए है, यहाँ पर भी डर लिखा हुआ है। दोस्तों ये भी ओरिजिनल एच एम वी की कैसेट है, जैसा कि आप देख सकते हैं सारी जानकारी इस पोस्टर में भी लिखी हुई है, जैसे कि उस पोस्टर में लिखी हुई थी, जैसा कि आप पढ़ भी सकते हैं। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं तीसरे नंबर की कैसेट। आपको मैंने अभी फाइनली दो कैसेट दिखा दी है, अब तीसरे नंबर की कैसेट है हमारे पास, जो कि ये ओरिजिनल कैसेट है, एच एम वी पर आया करती थी, एक के साथ एक फ्री वाली कैसेट है। जी हाँ दोस्तों, एक के साथ एक फ्री आती थी। यहाँ पर लिखा हुआ है jaadu teri nazar, वही सेम पोस्टर इसमें भी है, सेम जानकारी इसमें भी लिखी हुई है। यहाँ पर डर लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा है सारेगामा, एक के साथ एक फ्री। और इधर इसके गाने हिंदी और अंग्रेजी में आपको देखने को मिल जाएंगे। सन्नी देओल साहब का फोटो भी देखने को मिल जाएगा। सारी जानकारी सेम टू सेम है। चलिए कैसेट दिखा देते हैं आपको कि इसमें कैसेट कौन सी है। तो दोनों कैसेट मैंने निकाल ली है, आप देख सकते हैं। ये darr film की ओरिजिनल कैसेट है और इधर भी आप देख सकते हैं ये साइड भी है, इसको हटा देते हैं। इसके साथ में ये कैसेट फ्री आई है, देख सकते हैं किशोर कुमार साहब की रीमिक्स है, जो कि ओरिजिनल कैसेट है, एक के साथ एक फ्री की है। अब हम इसकी पैकिंग की बात कर लेते हैं। और दोस्तों यदि हम इसकी पैकिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं सन 2004 की इसकी पैकिंग है, 11 2004 की। तो फाइनली मैंने आपको तीन audio cassette दिखा दी, तीनों ओरिजिनल हैं, इनमें एक मास्टर कैसेट भी है। तो चलिए अब हम इस फिल्म के एक बार फिर से गानों की झलकियाँ सुन लेते हैं और इसकी संपूर्ण जानकारी भी आपको बता देते हैं एवं इस फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें भी आपको बता देते हैं। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू।
बाबुल, ओ मेरे बाबुल, तू अब जल्दी से बिठा दे मुझे गोद। लिखा है ये इन हवाओं पे, लिखा है ये इन घटाओं पे, तू है।
अंग से अंग लगाना सजन हमें ऐसे रंग लगाना। तू मेरे सामने मैं तेरे सामने, तुझको देखूं के प्यार।
दोस्तों डर 1993 में आई रोमांटिक एक्शन और ड्रामा से भरपूर एक बहुत ही प्यारी फिल्म थी, जिसमें हमको मुख्य भूमिका में नजर आए थे सन्नी देओल, जूही चावला, शाहरुख खान, अनुपम खेर, तानवी आजमी, दिलीप ताहिल, अन्नू कपूर एंड विकास आनंद। इसके डायरेक्टर यश चोपड़ा जी थे, प्रोड्यूसर भी यश चोपड़ा जी। स्टोरी हनी ईरानी की थी, डायलॉग्स जावेद सिद्दीकी के थे, म्यूजिक शिव हरी का था, गाने बहुत ही प्यारे थे और लिरिक आनंद बख्शी के थे। और इसकी रिलीजिंग डेट थी 24 दिसंबर 1993 और बॉक्स ऑफिस पर ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही थी। तो चलिए अब इस फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी मतलब अंदर की बातें भी आपको बता देते हैं। तो अंदर की बातों में फैक्ट नंबर वन ये है कि ये फिल्म सन्नी देओल और शाहरुख खान के साथ की पहली एकमात्र फिल्म थी।
फैक्ट नंबर दो, ये फिल्म सन्नी देओल की यशराज प्रोडक्शन के साथ में पहली एकमात्र फिल्म थी। फैक्ट नंबर तीन, इस फिल्म के टाइटल को ऋतिक रोशन और उदय चोपड़ा ने सजेस्ट किया था। फैक्ट नंबर चार, यश चोपड़ा इस फिल्म में राहुल के रोल के लिए पहले संजय दत्त को लेना चाहते थे, लेकिन संजय दत्त को फिल्म में साइन करने से पहले ही संजय दत्त को जेल जाना पड़ा था, जैसा कि आप जानते हैं। उसके बाद यश चोपड़ा ने राहुल के रोल के लिए अजय देवगन को भी ऑफर दिया था, लेकिन डेट्स न होने के कारण उन्होंने भी इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। फिर आमिर खान को भी राहुल के रोल के लिए साइन किया गया था, लेकिन उन्हें भी ये रोल पसंद नहीं आया था कि क्लाइमैक्स में राहुल का कैरेक्टर सनी देओल से मार खाए, इसलिए आमिर खान ने इस फिल्म से काम करने से मना कर दिया था। और फिर अंत में राहुल के रोल के लिए शाहरुख खान को लिया गया था। फैक्ट नंबर पाँच, सन्नी देओल से पहले सुनील का रोल जैकी श्रॉफ, ऋषि कपूर, मिथुन चक्रवर्ती और नीतीश भारद्वाज को ऑफर हुआ था, लेकिन सभी ने इस फिल्म में काम करने से फाइनली मना कर दिया था। फैक्ट नंबर छः, जूही चावला से पहले किरण का रोल श्रीदेवी को ऑफर हुआ था, लेकिन उन्होंने भी इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। फैक्ट नंबर सात, सनी देओल उस समय शाहरुख खान से बड़े स्टार थे, इसलिए यश चोपड़ा ने उन्हें सुनील और राहुल में से किसी एक रोल को चुनने का ऑफर दिया था। सन्नी देओल ने सुनील का रोल चुना था और सोचा था कि ये रोल उनके करियर के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होगा, लेकिन फिल्म के रिलीज होने के बाद इसका उल्टा हुआ था, जैसा कि आप जानते हैं, और शाहरुख खान के रोल को सनी देओल के रोल से ज़्यादा पसंद किया गया था। तो दोस्तों, अभी हमने darr film का audio cassette review देखा एवं इसके गानों की झलकियां भी आपको सुनाई एवं इस फिल्म से जुड़ी कुछ अंदर की बातें भी आपको मैंने बताई। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो भी आपको अच्छा लगा होगा और उन्नीस सौ तिरानवे में आई टॉप टेन में नंबर दो पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ऑडियो कैसेट भी आप देखकर आपको वो पुरानी भूली बिसरी यादें जरूर ही ताज़ा हो गई होंगी। तो चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में, जिसमें हम आपको दिखाएंगे उन्नीस सौ तिरानवे में टॉप टेन में तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ऑडियो कैसेट कौन सी थी और उसका रिव्यू। चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में, जब तक के लिए बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।